Very good morning to all my dear students. एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट और प्यारा और बेसिक क्वेश्चन है कि किसकी रैंक अच्छी आती है, जो हमेशा सीरियस रहता है और कुछ मस्ती से पढ़ाई करते हैं। ये ऐसा क्वेश्चन है जो हम जनरली पूछ नहीं पाते हैं, लेकिन हमारे दिमाग में आता ज़रूर है। चलिए मैं चैतन्य मित्तल से स्टार्ट करता हूँ। चैतन्य मित्तल आप सभी जानते हैं, पहचान का मोहताज नहीं है। All India AIIMS fourth rank, उस समय एम्स का सेपरेट एग्जामिनेशन होता था। जब भी हम पढ़ाते थे और उसको कुछ मज़ेदार चीज़ मिल जाती थी, वो और उसके चार दोस्त सब लगभग पास में ही बैठते थे, ये बेंच ठोक के और गाना स्टार्ट कर देते थे, बजाते भी थे वो डेस्क और गाना भी स्टार्ट कर देते थे। तो हम लोग भाई सब टीचर्स कहते थे भाई थोड़ा सीरियस हो जा, <laughs> क्योंकि हमें डर लगने लगा था ये तो बहुत ही मस्ती से पढ़ाई करता है और रैंक के लिए हर कोई भूखा होता है, टीचर भी भूखा होता है, कोचिंग भी भूखी होती है और स्टूडेंट्स उनका तो करियर ही होता है। लेकिन माना नहीं, वो ऐसे ही पढ़ता रहा। उसी के क्लास में एक और बच्चा था, वो हमेशा डाउट पूछता था, हमेशा मतलब बहुत डाउट पूछता था। क्लास ख़त्म होती थी रात के आठ बजे, उसके बाद अगर उसने डाउट टाइम ले लिया तो समझो डेढ़ दो घंटे गए। मैं उसमें जिम जाता था, जिम की वॉट लग जाती थी। खैर लास्ट में वो बच्चा भी इनके ग्रुप में आ गया और ये एग्जामिनेशन से पहले जब इनका सिलेबस ओवर हो गया था तो ये डाउट्स इनके जो आते थे डेढ़ दो घंटे जितना, कभी-कभी साढ़े तीन घंटे भी बैठते थे अपने क्वेश्चन सॉल्व जो करते थे उसके लिए, राइट। अब आप सोचोगे क्या चैतन्य मित्तल जो मस्ती से पढ़ता है इन्हीं की रैंक आती, तो हम जो सीरियस हैं, एकदम गंभीर रहते हैं, गुमसुम से रहते हैं, चुप रहते हैं, हमें अपना बिहेवियर चेंज कर देना चाहिए? बिल्कुल नहीं। यहीं पे अगर मैं बताता हूँ आपको, महक अरोड़ा, ये भी पहचान की मोहताज नहीं है। All India AIIMS third rank, AIIMS का सेपरेट एग्जामिनेशन होता था। ये बहुत ही सीरियस थी, बात ज़्यादा करती नहीं थी, तो इसकी थर्ड रैंक आई, थर्ड एंड फोर्थ रैंक देखिए चैतन्य मित्तल। महक अरोड़ा का भाई सुयश अरोड़ा मिक्स था, मस्ती भी कर लेता था जब ज़रूरत होती थी, थोड़ा नॉटी भी था, सब कुछ मिक्स, मतलब ऑलराउंडर। अभी देखिए seven one five marks NEET में आए उसके, ऑल इंडिया फिफ्थ रैंक। और ऐसा नहीं इनकी रैंक जब आ गई तब हम बोलना स्टार्ट करते हैं, हमें पहले से दिखने लग जाता है, राइट। अगर मैं बहुत पहले बात करूं, आज से बारह साल पहले की बात, ग्यारह बारह साल पहले की, युवराज वेरी ब्रिलियंट, डाउट्स पूछता ही नहीं था क्लास में, और लोग कहते थे उसके सोने जागने का टाइम भी बड़ा अलग था, तो बाकी बच्चों ने उसका देखकर टाइम अपना भी चेंज कर लिया, उनके मार्क्स और कम हो गए।
अल्टीमेटली मैं कहना ये चाहता हूँ कि आप, एक अमोल सूद, उस समय बच्चा था अमोल सूद, अमोल सूद तो क्लास में टीचर को आगे बढ़ने ही नहीं देता था। सारे टीचर एकदम परेशान हो गए थे कि भैया वो ये पूछता था कि मैं ऐसा सोच रहा हूँ, आप मुझे बताइए कि जो मैं सोच रहा हूँ वो जस्टिफाई करिए, सही है कि गलत है, उसके बारे में आप अपनी राय दीजिए। अब सारे बच्चे हंसते थे, उन्हें लगता था ये तो गया काम से, ये किसी काम का नहीं है, लेकिन उसकी बहुत अच्छी रैंक आई। तो मैं बिल्कुल ये नहीं कहना चाहता हूँ कि आपके दिमाग में क्वेश्चन आ रहे हैं तो उनको दबा के बैठ जाइए, या नहीं आ रहे तो किसी को देख के आप क्वेश्चन पूछने लग जाइए। अपने बिहेवियर को चेंज मत करिए। कोई बच्चा टेबल पे बैठ के पढ़ने में कंफर्टेबल है, वो चेयर एंड टेबल यूज़ करके बहुत देर तक बैठ सकता है। कोई बच्चा घूम के पढ़ने का आदी है तो वो थोड़ा चलते फिरते पढ़ता है। सारे यूट्यूबर्स आपने देखा होगा मोटिवेशनल लेक्चर देंगे कि भैया टेबल एंड चेयर पे बैठने की आदत डालो तीन घंटे। अरे भाई ज़रूरी नहीं है, सबका अपना अपना बिहेवियर। कुछ बैठे खाना खा रहे हैं तो वो सोच रहे हैं ब्रेन में, कुछ टेबल पे भी बैठ के कहीं और की सोच रहे हैं। It doesn't matter, आपका जो बिहेवियर है आप उसको चेंज नहीं करिए। अभी तो देखिए जो TOPPERS निकले उनमें से कई TOPPERS वीडियो गेम खेलते थे। मैं नहीं कहता हूँ उनको देख के आप वीडियो गेम खेलने लग जाइए, कहते थे टाइम लिमिट लगाइए हर चीज़ की अति। ये जो चैतन्य मित्तल है वो खुद कहता था, मैं कुछ होता है इसमें आपके मोबाइल में स्क्रीन लॉक और वॉटेवर, एक घंटे के बाद वो नहीं चलेगा, उतना यूज़ करता था वो। तो इन सबसे क्या पता लगता है कि जो आपका बिहेवियर है, मस्ती से पढ़ रहे हैं तो मस्ती से पढ़िए, सीरियस एकदम सीरियस तो पढ़ाई से सीरियसनेस चाहिए ना। चेहरे पे मतलब आपके मन में गाना गाने आ रहा है तो गा लीजिए भाई, आपके मन में म्यूज़िक सुनने का आ रहा है तो आ लीजिए, मतलब कर लीजिए। किसी का मन कर रहा है नहीं सुनना है म्यूज़िक, उसका कुछ और करने का, खाते समय खा, पढ़ते पढ़ते खा रहा है, मूंगफली खा रहा है, कुछ भी मन हो सकता है। दूसरे को देख के इन बिहेवियर में बिल्कुल भी चेंज मत लाइए। बस सिलेक्शन पढ़ने से होता है। कोई कहता भाई हम टीवी देखते हैं, कोई सीरियल देखता है तो पड़ोसी की रैंक आ गई, मामा के बेटे की रैंक आ गई, वो टीवी नहीं देखता था, उनकी मम्मी ने चार बजे ही सुबह उठ जाती थी और टीवी चार महीने चार साल के लिए पैक करके रख दी थी, या चार महीने एग्जामिनेशन से पहले पैक करके रख दी थी, तो मेरी मम्मी भी ऐसा करें। It's not compulsory. बच्चा लोग दूसरों को देख के इन सब चीज़ों में मत पड़िए। बस रैंक किससे आएगी? पढ़ने से आएगी। तो पढ़ते रहिए और रैंक आएगी, ठीक है। All the best. अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखकर बताएं, क्योंकि मैंने सारे जिन बच्चों को पढ़ाया है उन्हीं के एग्जाम्पल्स दिए हैं, कोई भी लिखी पढ़ी बात नहीं है। इसलिए ये अगर आपको बेनिफिट पहुंचाता है तो ज़रूर कमेंट सेक्शन में लिखकर बताएं। Bye to all of you, all the best.